लेकिन अब जरा आप बताइए कि फर्स्ट हाफ तो 2024 का फर्स्ट हाफ गोल्ड के लिए कैसा रहेगा, प्राइस आप कहाँ तक देखते हैं?
आ, हमने सब चीज़ों का डिस्कशन कर लिया, लेकिन ये हमें समझना पड़ेगा कि पिछले एक डेढ़ साल से यूएस इकोनॉमी में इंटरेस्ट रेट हाई रहे हैं, तो किसी भी इकोनॉमी में सडनली एक डेढ़ साल में इतना हाई इंटरेस्ट रेट रहने से ओवरऑल कॉरपोरेट परफॉर्मेंस पे अफेक्ट पड़ेगा और शायद फर्स्ट हाफ में स्लो डाउन इकोनॉमी में आ सकता है और सेकंड क्वार्टर के आसपास ये स्लो डाउन का इफेक्ट फेड ध्यान में रखे शायद वो रेट कट थोड़ा स्पीड कर सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सेकंड क्वार्टर के बाद मैं ये देखता हूँ कि सोने के भाव सेकंड क्वार्टर के बाद बढ़ेंगे।
हम्म। नहीं, पहले फर्स्ट क्वार्टर में क्या रहेगा सर गोल्ड?
फर्स्ट क्वार्टर में इकोनॉमी स्लो डाउन के इंडिकेटर्स आना शुरू हो जाएंगे मेरे हिसाब से।
हम्म। प्राइस क्या रहेगा सर गोल्ड का? अगर मैं पूछूं कि जून में गोल्ड का प्राइस क्या 2024 के जून में?
2024 के जून में we will be back to where we are. अभी हम बीस हज़ार या इक्कीस हज़ार के बीच में वहीं पे हम रहेंगे जून के आसपास।
यही रहेंगे तो Indian मार्केट में भी यही बासठ तिरसठ हज़ार के आसपास।
उसके बाद तेजी आ जाएगी। यस, जैसे इलेक्शन के हिसाब से डॉलर और रुपी का रेट में अगर सब्सटेंशियल फ़र्क हुआ तो अदरवाइज इसके आसपास ही रहेंगे।
हम्म। अच्छा, पहले फर्स्ट हाफ की बात करते हैं फिर सेकंड हाफ की। मनोज जी आप बताइए, पहली छमाही में 2024 की पहली छमाही में गोल्ड का प्राइस कहाँ देख रहे हैं आप?
मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं ये 1915 1920 डॉलर के आसपास यहाँ से सौ सवा सौ डॉलर की आप मंदी अगले छः महीने के अंदर कभी भी देख सकते हैं।
हमारे यहाँ
और यहाँ अगर यही का यही रुपीज़ रहा, कोई फ़र्क अगर नहीं रहा, तो यहाँ से आप करीब चार चार हज़ार से साढ़े चार हज़ार रुपये नीचे यहाँ से साठ के आसपास का फिगर आप देख सकते हैं, फिफ्टी नाइन फाइव हंड्रेड साठ के आसपास का फिगर देख सकते हैं फर्स्ट ऑफ द हाफ में।
हम्म। मतलब साठ के नीचे आ जाएगा एक बार, साठ के आसपास का फिगर। आप सर कुछ चौंकाने वाला आंकड़ा बताइए मेहता जी।
देखिए, मैं एक बात वापस रिपीट करता हूँ कि जब भी गोल्ड ने अपने प्रीवियस हाई को तोड़ा है और उससे बेटर हाई बनाया है तो उसमें हमेशा 250 से 300 डॉलर की गिरावट आई है।
हम्म। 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 इस बार आएगी?
इस बार भी आएगी।
हम्म।
मेरा पहला छः महीने का जो टारगेट है वो 1866 डॉलर है। यदि उसको भारतीय बाजारों के रुपयों के अनुसार कन्वर्ट करें तो लगभग छप्पन हज़ार पाँच सौ से सत्तावन हज़ार रुपये में पहले छः महीने में आपको सोना मिले।
हम्म। छप्पन हज़ार के भाव में मिल जाएगा।
छप्पन पाँच सौ से सत्तावन हज़ार के बीच।
मेहता जी, आप, आपको सुन के जो कंज्यूमर है जिनको गोल्ड खरीदना बड़ा खुश हो रहे होंगे कि कम से कम मेहता जी तो उनकी चिंता कर रहे हैं कि छप्पन हज़ार के भाव पर गोल्ड दिला रहे हैं, बाकी तो साठ से कम होने को कोई तैयारी नहीं है, है ना? मेहरा जी आप कुछ राम करें, छप्पन से नीचे का देना है आपको?
देखिए ऐसा है कि अब नहीं नहीं ऐसा है कि कस्टमर कोई भी गोल्ड रेट के रिडक्शन की सोच से सोना हाथ से नहीं निकल जाए।
हम्म।
मतलब जो उनके पास कैश है, जो उनके पास पैसा भी जमा करने को उसको उसको बाइंग करनी चाहिए।
सब ले लेंगे आप लोग गोल्ड के बदले।
ये हंड्रेड परसेंट है कि पचास से सत्तर डॉलर की आ, मंदी आ सकती है, लेकिन इक्कीस सौ पचास डॉलर तक सोना फर्स्ट थ्री मंथ्स में दिखाएगा।
मेहता जी कह रहे हैं दो सौ ढाई सौ डॉलर, आप कह रहे हैं सत्तर डॉलर।
नहीं, सत्तर अस्सी डॉलर की एक मंदी आएगी सोने के अंदर, फर्स्ट थ्री मंथ्स में भी आएगी, लेकिन उसके साथ साथ जब हल्का सा नीचे आएगा आपको 2150 डॉलर के आसपास आपको फर्स्ट क्वार्टर के अंदर सोना एक बार कॉमेक्स के अंदर दिखेगा।
पहली छमाही फर्स्ट फर्स्ट सिक्स मंथ में। अच्छा। दोनों दिख जाएगा। आप कह रहे हैं गिरेगा भी बढ़ेगा।
नहीं गिरेगा। देखो कभी भी अगर दो स्टेप पीछे आएगा तो चार स्टेप आगे जाएगा ही सोना।
हाँ। नहीं नहीं वो तो जाएगा सर लेकिन वो स्टेप तो एक साथ होगा या दो महीने बाद होगा।
हाँ। देखिए अभी जैसे कि मन, अभी जो इन्होंने अभी यूएस के अंदर
मैं मैं अगर आपसे पूछूँ कि भाई 2024 के जून तक प्राइस क्या रहेगा गोल्ड का? ऊपर या नीचे?
ये ऊपर के अंदर ऊपर रहेगा 66 के आसपास सोना आपको दिखेगा दिखेगा।
अच्छा और ग्लोबल मार्केट में?
ग्लोबल मार्केट में 2150 डॉलर से 2000 डॉलर के बीच में आएगा।
मानने को तैयार नहीं है मेहता जी आपको मीटिंग करनी पड़ेगी मेहरा जी के साथ में। <laughs> ये तो कम होने को तैयार ही नहीं है है ना? ठीक है रेनिशा जी आप आपका फ़र्स्ट सिक्स मंथ का टारगेट आपका गोल्ड का?
फर्स्ट सिक्स मंथ्स को भी मैं दो हिस्सों में बांटना चाहूँगी। फर्स्ट क्वार्टर मुझे काफी पॉजिटिव लग रहा है, जो current fundamentals technicals pan out हुए हैं, इस हिसाब से मुझे लगता है कि फर्स्ट क्वार्टर में हम एक न्यू हाई बनता हुआ देख सकते हैं।
हम्म।
2150 डॉलर्स को तोड़ के हम 2200 डॉलर तक भी प्राइसेस को जाते हुए देख सकते हैं 66,000 के आसपास।
ठीक है। हाँ।
एंड then second quarter में ऑल डिपेंड्स कि किस तरह से नया डेटा आता है, फेड का स्टांस क्या रहता है। बट अब जिस तरह से देख रहा है मुझे लग रहा है फर्स्ट क्वार्टर में new high and second quarter में थोड़ा बहुत करेक्शन आ सकता है, क्योंकि तब तक ओवरबॉट जोन में हो जाएगा। अभी भी मुझे लग रहा है काफी रैली बाकी है।
अच्छा ठीक है तो मतलब आप आप संयम जी को सपोर्ट कर रही हैं। संयम जी भी यही बात कह रहे हैं कि तेज़ी रहेगी फ़र्स्ट क्वार्टर में ठीक बात है। अब आते हैं सेकेंड सेकेंड हाफ़ पे। अब आप जरा बताइए नवनीत जी सेकेंड हाफ़ में दो हज़ार चौबीस के सेकेंड हाफ़ में गोल्ड का प्राइस क्या रहने वाला है?
मित्र जी, मुझे लगता है कि यहाँ से करीब करीब 2200 डॉलर तक का टारगेट आप 2024 के एंड तक देख पाएँगे, या अगर डोमेस्टिक टर्म्स में कहूँ तो छः सिक्सटी सिक्स थाउजेंड तक के लेवल्स हम देख पाएँगे। बट जो करंट भाव चल रहा है उससे अगर हम देखें तो करीब करीब साढ़े चार पाँच परसेंट की बढ़त है। तो मेरा मानना यह है कि यहाँ से बेटर विकल्प तो आपको स्मॉल सेविंग रेट या आपको बैंक एफडी में मिल जाएगा। तो पाँच परसेंट के लिए यहाँ पर गोल्ड एंटर करना
अच्छा। तो आप अपनी दुकान आप क्यों बंद करवा रहे हैं? आप कह रहे हैं गोल्ड वालों को उधर जाए एफडी में।
नहीं, मैं तो
आप फिर आप, आप कॉल कैसे देंगे आप? किनको कॉल देंगे?
हम तो सर रिसर्च वाले, हम ज़्यादा ज़्यादा रिटर्न बना के देना चाहते हैं क्लाइंट को, वो गोल्ड में करे या कहीं भी करे।
अच्छा। अच्छा।
बट मेरा यह मानना है कि अगर हेल्दी करेक्शन नहीं आता है तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी थोड़ी सी सुस्त रहनी चाहिए। यहाँ पर आपको बहुत ओवर्टली एग्रेसिव नहीं होना चाहिए।
अच्छा ये बिल्कुल ये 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 साफ़ सुथरी राय है। आप पेठे जी आप बताएँ आपको सर अगर ओवरऑल 2024 हम सेकेंड हाफ़ की बात कर रहे हैं 2024 के आखिर तक की तो गोल्ड का प्राइस जिसे इस साल देखिए आप 15 परसेंट गोल्ड में तेज़ी आई तो क्या उम्मीद कर रहे हैं आप?
आ, मैं 2024 में पंद्रह परसेंट नहीं लेकिन 10 ग्यारह परसेंट की तेज़ी देख रहा हूँ, तो लगभग तेईस सौ डॉलर तक आ सकता है।
हम्म हम्म
और रुपया में थोड़ा रुपया डॉलर के मुकाबले थोड़ा स्ट्रांग होगा, ये मेरा मानना है।
हम्म हम्म
तो रुपये में may be sixty seven five hundred to sixty eight thousand तक जा सकता है। पूरा दस टका ट्रांसलेट रुपये में नहीं होगा।
पूरा नहीं होगा। मनोज जी पूरे साल के आखिर तक।
सर आ, मुझे ऐसा लगता है कि 2200 से 2250 लेकिन उस समय छह महीने के बाद क्या फंडामेंटल्स हैं वो मैक्स हाँ जो मेरा सोच है वो मैक्सिमम तेईस सौ डॉलर तक जा सकता है।
हाँ बात सही है ये तो हालाँकि कहना बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन फिर भी हाँ।
वो फंडामेंटल्स उस समय कैसे रहते हैं।
हम्म
लेकिन बहुत बड़ा जो आ, सुनने को मिलता है कि 2400 2500 डॉलर ऐसा कुछ मुझे कोई भी एंगल से नहीं दिखता है।
हम्म
बहुत ज़्यादा सपोर्टिव रहेगा तो 2300 नहीं तो 2200 डॉलर के आसपास मैक्सिमम जा सकता है वो भी second half of the year में।
घूमता रहेगा। तो मतलब आप भी कह रहे हैं कि बहुत ज़्यादा रिटर्न की उम्मीद ना करें चौबीस में।
अब मेरे हिसाब से पाँच छः परसेंट के यहाँ से आपको रिटर्न मिल सकता मिल सकता है।
पाँच छः परसेंट। वो तो नवनीत जी कह रहे हैं पाँच छः परसेंट तो कहीं और दिला देंगे वो एफडी में कहीं और।
सर हर साल पंद्रह परसेंट नहीं हो सकता इस साल साढ़े चौदह पंद्रह परसेंट का आपको रिटर्न मिला है।
हाँ बात सही है।
तो अगले साल पाँच छः सात परसेंट आठ परसेंट बहुत हो गया।
मतलब वो ये बात ठीक है मतलब गोल्ड का भी कहना है कि भाई इतना कमाया तो खर्च करो पहले चौबीस में, उसके बाद फिर रिटर्न मिलेगा, है ना? मेहता जी, आप सर कितना दिलवा रहे हैं रिटर्न? सीए हैं आप तो थोड़ा कैलकुलेशन और बढ़िया करके बताइए।
देखिए देखिए मुझे जैसे मैंने कहा कि फ़र्स्ट हाफ़ में तो मुझे अठारह डॉलर मतलब छप्पन हज़ार पाँच सौ से सत्तावन हज़ार लगता है।
ये एग्जैक्ट कैसे निकालते हैं सर? अठारह सौ छियासठ, पैंसठ भी नहीं, सत्तर भी नहीं।
सर एक चार्ट कैलकुलेशन में सर चार्ट कैलकुलेशन करते हैं हम लोग।
उनको बताइए सर, हमें भी कुछ बोलने में अच्छा रहेगा। <laughs> एग्जैक्ट
तो आ, मुझे मुझे ऐसा लगता है कि जो इंटरेस्ट रेट कट होगी और जितने सारे एसेट क्लास जिस तरह से बढ़ रहे हैं कहीं ना कहीं कोई एक एसेट क्लास का क्रैश होना निश्चित है और वो पूरी इकोनॉमी को यूएस इकोनॉमी को रिसेशन की तरफ़ लेके जाएगा जिसका ट्रिगर भारतीय बाज़ारों में भी होगा और अन्य बाज़ारों में भी होगा। और उससे बाद में गोल्ड का प्राइसेस बढ़ना शुरू होगा because gold will have a store value. Gold को लोग चाहेंगे कि अपने पोर्टफोलियो में ऐड करें। तो सेकेंड क्वार्टर में साढ़े बाईस सौ डॉलर से तेईस सौ डॉलर तक गोल्ड रह सकता है, जो भारतीय बाज़ारों में कन्वर्ट करें तो sixty seven thousand five hundred से sixty eight thousand five hundred के बीच में। तो जैसे नवनीत जी ने कहा, करंट अपॉर्चुनिटी नहीं है गोल्ड में इन्वेस्ट करने की। अपॉर्चुनिटी आपको अगले छः महीने में मिल सकती है और वेट करना चाहिए मेरे हिसाब से जब गोल्ड उन्नीस सौ डॉलर अठारह सौ छाछठ डॉलर के आसपास आ जाए।
तब लेना चाहिए।
बिल्कुल।
मेहरा जी, अब आपका टर्न।
देखिए अभी जैसे कि गोल्ड रेट जब बढ़ जाते हैं तब वैसे भी इन्वेस्टमेंट्स और ग्राहकी सब रिटेल स्टोर्स में कम हो जाती है।
हम्म हम्म
लेकिन लोग एंटिसिपेट करते हैं कि आज मान लो नाइनटीन उन्नीस सौ पचास डॉलर हो जाएगा या सिक्सटी थ्री थाउजेंड हो जाएगा, सिक्सटी टू थाउजेंड हो जाएगा। एक सोच बनाकर कस्टमर को जाना चाहिए कि एक्स रेट के अंदर उनको बाय करना है, वरना बहुत बार कैसा होता है कि भाव नीचे आता है, बासठ आता है, सिक्सटी आता है, फिर अचानक से दो दिन के अंदर छलांग मार देता है दो हज़ार ढाई हज़ार की, जिससे सोना पकड़ नहीं पाते।
हम्म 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 हम्म
सो आने वाला जो जून के बाद है, अगर कभी भी सौ डॉलर या सत्तर डॉलर का मिले या सिक्सटी टू थाउजेंड या सिक्सटी टू फाइव हंड्रेड का रेट मिलेगा, उसमें बाइंग करनी चाहिए।
हम्म
और sixty eight to seventy thousand के बीच में जून से लेकर दिसंबर तक यानी कि टेन परसेंट यहाँ से ग्रोथ मिलेगी। अभी भी सिक्सटी फाइव थाउजेंड के ऊपर रेट होने से कस्टमर मार्केट में कम है, लेकिन इसको एक्सेप्टेबिलिटी करने में कभी भी रेट बढ़ने से पंद्रह दिन लग जाते हैं उनको कि यही रेट को स्टेबल है, यही रेट, तो फिर मार्केट में बाइंग चालू हो जाती है, मगर
अच्छा। हाँ। हम्म हम्म तो दस परसेंट आप कह रहे हैं कि रिटर्न मिल जाएगा।
ग्रोथ मिलेगा।
दस परसेंट दस परसेंट में आप भी हैं और आशीष जी भी हैं, बाकी मनोज जी कह रहे हैं पाँच से छः परसेंट, नवनीत जी भी यही कह रहे हैं। और सुरेंद्र जी भी का भी मोटा मोटी यही कहना है। लेकिन अब हम कार्यक्रम के आखिरी दौर में हैं और अब सवाल यह है कि देखिए प्राइस का टारगेट आ गया आपके सामने, आपके सामने फंडामेंटल सारे आ गए, क्या क्या फंडामेंटल हैं चौबीस में। तो कुल मिलाकर जो अब तक की बातचीत है उसमें दो बड़ी बात निकल के आ रही है, वो ये कि एक तरफा कुछ भी नहीं होगा गोल्ड में। मतलब अगर अब हमारा काम है आपको लॉजिकल व्यू दिलाना, तो एक तरफा गोल्ड में नहीं होगा, गोल्ड में गिरावट की गुंजाइश भी बनी हुई है और तेज़ी की संभावना भी बनी हुई है, तो गोल्ड गिरेगा भी और इस बात से किसी को ऐतराज नहीं है। मेहरा जी बुल हैं, लेकिन ये भी कह रहे हैं कि हाँ सत्तर से अस्सी डॉलर का एक करेक्शन आ सकता है, लेकिन वो बाइंग की अपॉर्चुनिटी होगी।